नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Jammu Kashmir में 10 साल बाद जाकर विधानसभा का चुनाव होना है। 2014 में विधानसभा का चुनाव हुआ और 2014 के बाद सीधा 2024 में विधानसभा चुनाव संपन्न होने वाले हैं। अनुच्छेद 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। इस आधार पर विधानसभा चुनावों की बात करें तो 90 विधानसभा सीटों पर चुनाव होगा, जहां भारतीय जनता पार्टी हाल ही में अपनी पहली उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करती हुई नजर आई, जिसमें कम से कम 15 उम्मीदवारों का नाम लिस्ट में शामिल किया गया। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी ने कई नामों को दरकिनार भी किया, जिसके बाद भारी विरोध का प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी को अपने ही नेताओं के तर्ज पर देखने को मिला। लेकिन जहां भारतीय जनता पार्टी अकेले चुनावी मैदान में उतरती हुई नजर आ रही है, तो वहीं congress पार्टी जम्मू कश्मीर में गठबंधन के साथ देखी जा रही है। जहां एनसी की बात करें तो एनसी अब congress के साथ मिलकर चुनावी मैदान में उतरती हुई नजर आएगी। लेकिन अभी तक PDP ने अपना जो एक चुनावी माहौल को देखते हुए रणनीति है वो स्पष्ट नहीं की है। PDP को लेकर ये कहा जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ एक बार फिर हाथ नहीं मिलाने वाली है। महबूबा मुफ्ती जिस तरीके से PDP की अध्यक्ष हैं, उन्हें अपने पद से किस तरीके से हटना पड़ा और जम्मू कश्मीर में जो हालात पैदा हुए, नजरबंद महबूबा मुफ्ती भी की गई, इन तमाम इन मुद्दों के तहत महबूबा मुफ्ती को लेकर यह दावा किया जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन नहीं कर सकती हैं, लेकिन संकेत congress पार्टी के साथ जुड़ने के दिए जा रहे हैं। PDP के तहत महबूबा मुफ्ती चुनावी मैदान में नहीं उतरेंगी, लेकिन उन्होंने कहा है कि अगर congress पार्टी उनके मैनिफेस्टो को कहीं ना कहीं सार्वजनिक रूप से अपनाने की कोशिश करती है, उनके मैनिफेस्टो के जरिए चुनावी मैदान में उतरती है, तो मैं उनके साथ देने के लिए तैयार हूं। ऐसे में महबूबा मुफ्ती तो चुनाव नहीं लड़ेंगी, लेकिन उनके बेटे Iltija Mufti चुनाव लड़ती हुई नजर आएंगे। Iltija Mufti की बात करें तो उन्होंने अपने पारिवारिक गढ़ Bijbehara से नामांकन दाखिल कर दिया है 27 अगस्त को। 27 अगस्त को Bijbehara से नामांकन दाखिल करने के बाद अब मुकाबला कड़ा होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि एनसी की तरफ से डॉक्टर बशीर वीरी यहां से चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे और चुनावी मैदान में Iltija Mufti अब उतर चुकी हैं। अब देखना होगा कि 2014 में PDP 28 सीटें जीतती हुई नजर आई थी, वहीं भारतीय जनता पार्टी 25 सीटें जीतती हुई दिखाई दी थी। सबसे ज्यादा सीटें जीतने वाली PDP थी, लेकिन अब देखना होगा जम्मू कश्मीर में क्या PDP एक बार फिर से वही मुकाम हासिल कर पाएगी 10 साल बाद जाकर या फिर नहीं। Iltija Mufti जो चुनावी मैदान में उतरे, क्या अपने गढ़ को बचा पाएंगी? इस मुद्दे को लेकर आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।